हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel FITT ITI पे। और आज हम लोग देखने वाले हैं झारखंड में आईटीआई अनुदेशक की वैकेंसी आई है, राइट। बहुत सारे जो है मेरे पास कमेंट आ रहे थे, बहुत सारे लोगों के कॉल्स आ रहे थे कि सर प्लीज़ इसके बारे में कुछ बताएं, कैसे पढ़ना है, कैसे तैयारी करना है। ये सारी स्ट्रेटजी लेकर के मैं आया हूँ। लेकिन इसमें हम लोग क्या-क्या बात करने वाले हैं, सबसे पहले तो जो अदर ट्रेड के बच्चे हैं तो यहाँ पे सिर्फ Welder ट्रेड की बात होगी, क्योंकि ये चैनल पूरा जो है वो Welder ट्रेड को डेडिकेटेड है, ठीक है। तो जो भी Welder ट्रेड के बच्चे होंगे वो चैनल से जुड़िएगा। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे क्या Welder ट्रेड से संबंधित क्या syllabus है आपका, क्या पढ़ के जाना है, एक एक टॉपिक हम लोग देखेंगे, क्या किताब आपको लेनी है, कौन कौन सी बुक आपको लेनी है और साथ में कैसे आपको तैयारी करनी है, ठीक है। उसके बाद में हम आपको क्या स्टडी मटेरियल दे रहे हैं वो लास्ट में देखेंगे। तो बीच में जो लोग जानकारी लेने आए हैं वो अपना देख के निकल लेंगे और पढ़ाई करेंगे, ठीक है। टाइम आपको वेस्ट ना हो इसलिए कोर्स की डिटेल लास्ट में। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले syllabus देखने से पहले मैंने थोड़ा सा जो है यहाँ पे जो नोटिफिकेशन में वैकेंसी दिखाई गई है, जैसा कि जनरल के लिए सिर्फ Welder की कितनी वैकेंसी है, तीस पोस्ट है जनरल की, ध्यान दीजिएगा ये अदर स्टेट वालों के लिए भी है। अनुसूचित जनजाति के लिए उन्नीस पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए आठ पोस्ट है और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए पाँच और ये पिछड़ा वर्ग के लिए पाँच सीट है। तो कुल मिलाकर के पिछड़े वर्ग के लिए दस सीट जो है यहाँ पे रखी गई है। और साथ में ईडब्ल्यूएस यानी कि आर्थिक रूप से जो कमजोर होते हैं जनरल वालों को रिजर्वेशन, रिजर्वेशन दिया जाता है, आरक्षण, उनके लिए सात वैकेंसी, टोटल चौहत्तर वैकेंसी है। थोड़ा सा यहाँ पे हम देखेंगे इसकी सैलरी ज़रूरी है ना वो, तो आपका जो ग्रेड पे रहने वाला है वो रहने वाला है बयालीस सौ ग्रेड पे, और बयालीस सौ ग्रेड पे की आईटीआई लेवल पे आपकी जॉब मिलना मुश्किल है। सिर्फ आपने सीटीआई किया है तो आप इंस्ट्रक्टर लेवल पे ही बयालीस सौ ग्रेड पे पर जा सकते हैं। इसका बेसिक पे कितना रहेगा, पैंतीस हज़ार चार सौ, साथ में आपका जो अदर अलाउंसेस होता है स्टेट गवर्नमेंट का वो आपको मिलेगा। मुझे सेंटर गवर्नमेंट के बारे में पता है, स्टेट का नहीं पता है, तो झारखंड का, लेकिन फिर भी मैं ये मान के चलता हूँ कि forty two forty three thousand के आसपास जो है आपकी सैलरी रहने वाली है। ये मोटिवेशन के लिए है, अब आगे देखते हैं, ठीक है। तो इतनी सैलरी चाहिए तो भाई मेहनत तो करना पड़ेगा और पढ़ना भी पड़ेगा। चलिए अब सबसे पहले देखिए परीक्षा का स्वरूप एवं पाठ्यक्रम, क्या पढ़ के आपको जाना है। तो देखिए सब जो परीक्षा होगी वो आपकी एक ही चरण में परीक्षा ली जाएगी, ऐसा नहीं कि अलग अलग दिन, दो दिन, तीन दिन, एक महीने पहले हो जाए एक पेपर, फिर चार महीने बाद एक पेपर, ऐसा नहीं। एक पेपर एक ही बार में लिया जाएगा, चरण एक ही चरण में, कुल मिला के एक ही स्टेप में आपसे पेपर लिया जाएगा। अब देखिए सीधी नियुक्ति हेतु जो है मुख्य परीक्षा के विषय एवं पाठ्यक्रम, जो आपकी परीक्षा होगी वो सीबीटी होगी, यानी कि कंप्यूटर पे होगी।
कहाँ पे होगी? कंप्यूटर पे होगी। तो ये ध्यान रखना आप कि ओएमआर पे आपको नहीं भरना है। अब देखिए, इस पेपर में आपसे तीन पत्र होंगे, ठीक है। इसमें क्या होंगे, आप ऐसे कह सकते हैं कि तीन सेक्शन बने होंगे। आप एक दिन पेपर देने जाएंगे तो आपको तीन पेपर मिलेंगे अलग-अलग, ठीक है। देखिए, जो पत्र पहला होगा, ठीक है, प्रत्येक प्रश्न की अवधि दो घंटे की होगी, तो हर पेपर को हल करने के लिए दो घंटा आपसे टाइम दिया जाएगा और तीनों ही प्रश्नों के आ, प्रत्येक प्रश्न तीन अंक के होंगे और सभी के कितने होंगे, तीन नंबर के जो है वो एक क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तीन। अभी ट्विस्ट देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। और साथ में क्या है यहाँ पे, एक अंक माइनस, यानी कि वन थर्ड जो है आपकी क्या है, नेगेटिव मार्किंग। अगर आप गलत करते हैं तो आपका काट लिया जाएगा। अब जो पहला पेपर आपका मिलेगा उसमें आपसे भाषा एवं सामान्य ज्ञान के बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। तो हिंदी भाषा आपकी क्या रहेगी, 25 प्रश्न रहेगा हिंदी भाषा का, यानी कि 75 नंबर का। और साथ में अंग्रेजी भाषा का क्या रहेगा, 25 प्रश्न रहेगा, ये क्या रहेगा, 75 नंबर का। ये पेपर वन हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, इसी पेपर वन में देखिए सामान्य ज्ञान भी जुड़ा हुआ है, सामान्य ज्ञान भी है ना, भाषा एवं सामान्य ज्ञान। तो सामान्य ज्ञान में देखिए झारखंड, यानी कि आपको झारखंड का जीके पढ़ना है, वो कि क्या रहेगा, 30 प्रश्न रहेगा, यानी कि 90 नंबर का रहेगा, ठीक है, 90 नंबर का, नब्बे नाइन्टी मार्क्स का रहेगा वो। सामान्य विज्ञान यानी कि साइंस आपको पढ़ के जाना है, क्या, विज्ञान, विज्ञान किस लेवल की, टेंथ लेवल की आपको पढ़ के जानी है, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी। 10 प्रश्न यानी कि यहां से आपके 30 मार्क्स। क्लियर है ये बात। उसके बाद मैथमेटिक्स 10 क्वेश्चंस यानी कि 30 मार्क्स, ठीक है। वीडियो लंबा जाएगा लेकिन ये वीडियो कोई बनाया नहीं, कोई अपलोड नहीं कुछ वीडियो, तो इसलिए मेरे पास रिक्वेस्ट आई तो मैं बना रहा हूँ। तो आपका दायित्व तो बनता है कि चैनल से जुड़िए, आप लोग सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को हर बच्चे तक पहुंचाइए, जो भी आपके दोस्त हों अपने दोस्तों के पास साझा करिए। उसके बाद मानसिक क्षमता यानी कि रीजनिंग आपकी जो रहेगी 10 क्वेश्चन, वो भी कितना नंबर का रहेगा, 30 नंबर का। और कंप्यूटर आपको पढ़ना है, वो भी कितने नंबर का रहेगा, 30 नंबर का रहेगा। टोटल 120 प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, 360 नंबर का हो गया। क्लियर हुआ। अब देखिए यह पत्र क्वालिफाइंग होगा, समझ में आया। ये पेपर सिर्फ आपको क्वालिफाइंग करना है, यानी कि आप सिर्फ 30 परसेंटेज आप इसमें लाइए, सिर्फ 30% आप इसमें लाइए। अगर आप इसको क्वालिफाई कर लेंगे तो आपकी आगे की कॉपी क्या हो जाएगी, चेक हो जाएगी। तो इसमें बहुत ज़्यादा ये नहीं है कि भैया हमको इसमें बहुत ज़्यादा नंबर लाना है, अब आप पूरा उठा करके मैथ रीजनिंग जीके जीएस पढ़ने लगिए और ट्रेड पे ध्यान न दीजिए। तो ठीक है, जैसे और सारे मौके आपके हाथ से निकल गए तो ये भी छूट जाएगा। तो ध्यान से सुनिएगा जो मैं बता रहा हूँ। अभी क्या क्या किताबें पढ़नी है, कहाँ से प्रीवियस ईयर पेपर मिलेगा आपको, और क्या क्या पीवाईक्यू पढ़ने हैं, कौन कौन सी बुक्स लेनी है, टेस्ट कहाँ लगाना है, सब कुछ मैं बताऊंगा। चलिए, तो ये क्या है, यहाँ पे उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम अर्हता अंक जो है वो 30% निर्धारित रहेगा। ये आ, अंक प्राप्त करने वाले नियुक्ति जो है आ, सफल असफल के योग्य या अयोग्य माने जाएंगे, ठीक है।
चलिए अब आगे देखते हैं। अब प्रश्न पत्र दूसरा, एक पेपर आपको हो गया, एक पेपर आपको मिल गया। अब दूसरा पेपर में, दूसरे पेपर में आपको क्या मिलेगा, आपको यहाँ पे जनजातीय भाषा, ठीक है, जो जनजातीय भाषाएं बोली जाती हैं उनके बारे में आपसे ये पेपर पूछा जाएगा। तो आप इसमें कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या है, हिंदी, आप अगर आपकी हिंदी में पकड़ अच्छी है तो आप हिंदी चूज कर लेना, अंग्रेजी आपकी बढ़िया है इंग्लिश तो इंग्लिश, उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी हो, खड़िया, है ना, कुडुख, साथ में कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, पंच रगनिया और साथ में उड़िया, संस्कृत, ये सारी भाषा में से किसी एक भाषा का जो है आप क्या करते हैं, चुनाव कर सकेंगे, ठीक है। चलिए अब इसमें क्या रहेगा, इससे आपके 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि 300 नंबर का भाई क्या हो जाएगा आपका, ये भी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें भी आपको क्या करना है, क्वालिफाइंग है, ये भी आपको सिर्फ पास करना है, ठीक है, न्यूनतम 30% लाना है। तो पेच कहाँ फंसेगा, समस्या कहाँ फंसेगी, समस्या यानी कि जो मेरिट बनने वाली है वो आपकी बनेगी सर प्रश्न पत्र संख्या 3 से, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये आपको पढ़ना हो तो हमारा बैच चल रहा है, लाइव है, अभी इसकी डिटेल लास्ट में मैं दे दूंगा, उसको आप ज्वाइन करिए और पढ़िए बढ़िया से, ठीक है। कुछ डेमोज जो है हमारे यूट्यूब चैनल पर भी प्लेलिस्ट में आप जाना, वहाँ पे बने हुए हैं, वहाँ पे आप देखो अच्छे से, पढ़ो, समझ में आए तो पढ़ो, कहीं से भी पढ़ो, बस आप पढ़ो, ठीक है। अभी किताब भी कोर्स लेना ज़रूरी नहीं है, कोर्स बस एक हेल्प के लिए होता है कि कई बार किताब की चीज़ें अंडरस्टैंड करने में मुश्किल होती है, तो जो किताब से पढ़ना चाहते हैं मैं किताब भी बेस्ट बुक भी बताऊंगा उनके लिए। चलिए अब क्या है, इस प्रश्न पत्र में पूछे जाने के प्रश्नों की संख्या कितनी होगी, 120, यानी कि 360 नंबर का भैया आपका क्या होगा, ये पेपर होगा। अब देखिए इसका पाठ्यक्रम वही होगा जो डीजीटी के द्वारा निर्धारित किया गया है, यानी कि आपके आईटीआई का syllabus आपको पढ़ना है। चलिए अब देखिए तकनीकी ज्ञान की परीक्षा में न्यूनतम अर्हता, ये न्यूनतम ऐसे ही दिया है, ये आपको 40% 40% लाना है, इसका मतलब इससे कम बच्चे लाते हैं तो वैकेंसी भले खाली रह जाए भैया, हम किसी को नहीं रखेंगे, ये कहने का मतलब है। लेकिन आपकी मेरिट जो बनने वाली है, ये देखिए नोट क्या है, पत्र 3 तकनीकी ज्ञान में प्राप्त अंक के आधार पर आयोग द्वारा व्यवसायवार मेधा सूची का निर्माण किया जाएगा। यानी कि जो आपका पेपर थर्ड होगा, जो आप Welder ट्रेड थ्योरी पढ़ोगे, वहीं से सर आपकी क्या होगी, आपकी वहीं से आपकी मेधा सूची तैयार की जाएगी, यानी कि आपकी लिस्ट बनने वाली है। चलिए तो ये क्लियर हो गया। यहाँ पे मैंने सारी चीजें आपको बता दी हैं, ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें मैंने डिस्क्राइब कर दी है। उसके बाद अब सवाल ये उठता है कि भैया कैसे तैयार करें, how to prepare, है ना, कैसे तैयारी करें, ये सवाल है, है ना, अच्छा सवाल है कि भैया कैसे तैयारी करें। तो कैसे तैयारी करेंगे, तैयारी करने के मैंने कुछ स्टेप्स आप लोगों के लिए बांट के रखे हुए हैं इसमें, इसको आप लोग देखिए।
चलिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, सब सबसे पहले आपको टाइम टेबल सेट करना है। अब टाइम टेबल कैसे सेट करना है, मैंने एक वीडियो बनाई है ऑलरेडी कि कैसे आपको पढ़ना है। अगर आप मेरा कोर्स ले रहे हैं या जो बच्चे पढ़ रहे हैं, अच्छे से आइडिया होगा उनको कि मैंने आ, कैसे कैसे टाइम टेबल बताया है आपको, है ना। आपको क्या करना है, एक कॉपी लेनी है पीछे साइड में, वहाँ पे आपको ऐसे बनानी है लाइनें, वहाँ पे आपको क्या डालना है, FITT ITI की क्लास, है ना, उसके बाद क्लास की नोट्स, उसके बाद क्या हो जाएगा आपका पीवाईक्यू। ये इस हिसाब से आप डेली जो है क्या करना, एक क्लास और एक नोट्स कंप्लीट करने के बाद उस चैप्टर का पीवाईक्यू आपको सॉल्व करना है। अगले दिन जब आप दूसरी क्लास को देखने जाएं तो पहले दिन वाली जो क्लास की नोट्स है उस नोट्स को 15 मिनट का टाइम आपको देना है। फिर तीसरे दिन जब आप पढ़ने जाएं तो पहले और दूसरे दिन की जो नोट्स आपको मिलेगी, हिंदी में नोट्स मिलेगी, कॉपी पे लिखी हुई नोट्स बनाई हुई है, कोर्स में मिल जाएगी, उस नोट्स को ऐसे ही पढ़ते जाना है। ये मैंने बताया है यहाँ पे, ये आप अपने हिसाब से कर लेना, या आप कोई बुक से पढ़ रहे हो तो अपने हिसाब से बुक का जो है आप एडजस्टमेंट कर लेना कि भैया हमको कैसे क्या पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद अपने syllabus का प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, ठीक है, syllabus का प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, FITT ITI app download कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे सारी चीज़ें मैं अपलोड कर दूंगा। वहाँ से आप क्या करो कि syllabus अपना डाउनलोड कर लो या मोबाइल में सेव कर लो। अब syllabus डाउनलोड हो गया, उसके बाद आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो अब ये नहीं कि आपको सिर्फ झारखंड का ही ITI INSTRUCTOR का पेपर जो है देखना है, नहीं, अभी जून में हुआ है, कब, जून 2023 में महाराष्ट्र ITI INSTRUCTOR का पेपर हुआ है। आप उस पेपर को देखोगे तो आपका दिमाग खुल जाएगा। तो लेवल क्या है, अब बढ़ रहा है, आपने जो पढ़ा है उसको फिर से जो है अच्छे लेवल से फिर से पढ़िए। तो वो पेपर का आप एनालिसिस कीजिए, वो पेपर भी आपको मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन पे। उसके बाद मध्य प्रदेश ITI INSTRUCTOR हो गया, हरियाणा का हो गया, हरियाणा का भी पेपर अच्छा था, राजस्थान का हो गया, है ना, हिमाचल प्रदेश का हो गया, बिहार का हो गया, यूपी का हो गया, अदर अदर स्टेट के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ITI INSTRUCTOR के आपको क्या करने हैं, एनालिसिस करना है और आपको ये देखना है कि क्या आपसे एक्सपेक्ट कर रहा है, क्या पूछ रहा है वो। तो आप समझ पाएंगे किस चैप्टर पे ज़्यादा जोर दे रहा है और किस लेवल पे हमको पढ़ना है, ये आपको आइडिया होगा। ये पीवाईक्यू का एनालिसिस करने के लिए मैंने एक पीवाईक्यू की बहुत बढ़िया ई बुक बनाई हुई है, अभी मैं आपको दिखा दूंगा, वो आप ऐप से जाकर के डाउनलोड कर लेना। उसके बाद अपना स्टडी मटेरियल तैयार करिए, इकट्ठा करिए, कौन कौन सी आपको किताबें पढ़नी है सबसे पहले डिसाइड कर लीजिए, देख लीजिए, रिव्यू पढ़ लीजिए, मैं अभी बता दूंगा क्या पढ़ना है आपको, वो सारा आपकी टेबल पे हो जाना चाहिए पढ़ाई करने से पहले। अब ये नहीं कि आप पढ़ाई शुरू कर दिए, चार चैप्टर हो गया तब आप दूसरी किताब ऑर्डर कर रहे हैं, तब आप किसी का कोर्स ले रहे हैं, ऐसा नहीं। सबसे पहले सारी चीज़ें आपको करनी है, स्टडी मटेरियल आपका आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आप सब कुछ हो गया आपके पास, अब आप पूरी डिटेल में थ्योरी कवर करिए, चाहे कोर्स से किसी टीचर, किसी भी टीचर का कोर्स ले लीजिए, सब अपने अपने फील्ड में बढ़िया पढ़ा रहे हैं, जो भी ट्रेड है आपकी वहां से पढ़िए आप, या कोई आप बुक परचेज कर लीजिए उसको बढ़िया से पढ़िए, ठीक है।
उसके बाद थ्योरी कवर हो गई, अब आपको करनी है भैया एमसीक्यू की प्रैक्टिस, ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की प्रैक्टिस, क्योंकि आप थ्योरी कितना भी कवर कर लोगे, जब तक जैसे होता है ना कि आप लोहार के यहाँ से बनवा के आए क्या हंसिया, ठीक है, काटने वाली, झारखंड बिहार के लोग ये वीडियो देख रहे हैं, सब बहुत समझ रहे होंगे, बनवा के लाए, लेकिन जब तक आप उसमें धार नहीं दोगे दोबारा, तब तक जो है उसमें पैनापन नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी है, जिससे आपके जो है तैयारी में धार आएगी, ठीक है, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे। फिर लास्ट में आपको क्या करना है, मॉक टेस्ट देना है। इतनी सारी चीज़ें आपको करनी है। ये सारी चीज़ें हमारी ऐप पे अवेलेबल हैं। अब देखिए, ये हमारा कोर्स है ITI INSTRUCTOR का, Welder ट्रेड का फुल कोर्स है। फीस इसकी तीन सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन पहले पचास बच्चों के लिए, जो भी पहले पचास बच्चे होंगे उनके लिए जो फीस है उसमें दस परसेंट की छूट दी जा रही है। तो प्रोमो कोड आप लगा लेना क्या, I T I ten, I T I one zero, सिर्फ पचास बच्चों को ये मिलेगा। इस तीन सौ निन्यानवे में भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा फीस। अगर कोई समस्या है तो व्हाट्सएप कर लीजिए आप seven eight double zero three six six zero two one. App download करेंगे तो वहां से भी हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, वहां पे भी हेल्प का ऑप्शन है, सारी चीज़ें आप वहां पे कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर हुई इतनी बात। अब इसमें मिलेगा क्या भैया, आपको लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। क्लास की नोट्स कैसी मिलेगी वो मैं अभी दिखा दूंगा, हिंदी में लिखी हुई नोट्स मिलेगी, इंग्लिश में भी मिल जाएगी, मैंने ट्रांसलेट करवाया है। और साथ में इसमें आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी सिर्फ Welder की, जिसमें आप अपना रैंक देखेंगे, सॉल्व करेंगे पेपर की कैसा जो है हो रहा है चीज़ें। तो ये प्रोमो कोड आप लगा लेना, पहले पचास बच्चों के लिए मैंने रख दिया है, बाकी फीस बहुत कम है। कोर्स की वैलिडिटी वन ईयर रहने वाली है, ठीक है, कोर्स की वैलिडिटी एक साल रहने वाली है, तो एक साल तक आप इसको पढ़िए। अब देखिए बुक, किताब की बात करें तो ये हमारी ई बुक है भाई, ये हमारी क्या है, पाँच हज़ार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की ई बुक है। आंसर इसके धीरे धीरे अपडेट हो रहे हैं, ठीक है। अभी और भी बहुत सारे पेपर इसमें ऐड हो रहे हैं, क्या क्या कंटेंट है अभी मैं इसमें दिखा दूंगा। अब देखिए, ये रेलवे टेक्नीशियन के लिए भी आपके लिए हेल्पफुल है, इसरो के लिए, डीआरडीओ के लिए, बार्क के लिए, ओएनजीसी के लिए, सेल के लिए, ITI INSTRUCTOR और सीआईटीएस के लिए, ठीक है। तो ये बुक आप क्या करना, डाउनलोड कर लेना, प्रीवियस ईयर पेपर की बुक है, इससे आपको अंदाजा लग जाएगा, बहुत भटकना नहीं पड़ेगा। थ्योरी अगर आपको बुक पढ़नी है, अगर आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर रहे हैं तो आप हमारी नोट्स पढ़िए, एमसीक्यू प्रैक्टिस करिए और टेस्ट दीजिए, बस इसके अलावा कुछ नहीं करना है। लेकिन ईमानदारी से क्लास सारी अटेंड करनी है, नोट सारा पढ़ना है, तभी। ऐसा नहीं कि भाई कोर्स खरीद लिया और हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो नहीं होने वाला है, ठीक है। मेरे पास ऐसी कोई गुट्टी नहीं है कि मैं घोर के पिला दूंगा तो काम बन जाएगा, नहीं, पढ़ना पड़ेगा। और अगर आपको बुक लेना है तो एशियन पब्लिकेशन की आती है Welder की बुक, अच्छी बुक है, मैंने देखी है ये बुक, हिंदी में भी इंग्लिश में भी अमेजोन पे अवेलेबल है, वहाँ पे आप जाकर के इसको ले लेना। लेकिन कोर्स ले रहे हो तो ज़रूरत नहीं है। अब देखिए, ये हमारी ई बुक है, यहाँ पे आप देखिए देखिए ये यहाँ पे इसरो VSSC 2021 में जो ऑनलाइन एग्जाम हुआ था, इसका पेपर कहीं पे नहीं मिलेगा, ये हमारी बुक में है। ये सारे बच्चों से आंसर की मंगा मंगा करके हमने सारा तैयार करवाया है। इसरो IPRC 2018 का पेपर है, इसरो महेंद्र अब इसरो का पेपर बहुत ज़बरदस्त पेपर है, ये आपके ITI INSTRUCTOR के लिए बढ़िया है। उसके बाद इसरो महेंद्रगिरी का है, इसरो VSSC 2016 का पेपर है, 2017 का पेपर है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का पेपर है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में Welder की वैकेंसी आती है। रेलवे टेक्नीशियन के दो पेपर हैं, सेकंड शिफ्ट और फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है जो Welder का हुआ था पार्ट बी का। न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन का रावत भाटा का पेपर है, NCL का है, नेशनल सीड्स कॉरपोरेशन लिमिटेड का पेपर है इसमें। Madhya Pradesh ITI instructor, Haryana ITI instructor, CITS के लिए यहाँ पे डाले हुए हैं। ONGC oil and natural gas corporation में जो क्वेश्चन आए थे 2022 में, केरला PSC का एग्जाम हुआ था 2022 में, उसका है पेपर। उसके बाद में केरला PSC का है, हिंदी में इंग्लिश में दोनों में है सारे पेपर। ये आपका 2016 तेलंगाना PSC, तेलंगाना PSC Hindi में। इसरो के लिए और साथ में ITI INSTRUCTOR के लिए डिप्लोमा लेवल के एडवांस MCQ मैंने इसमें डाले हुए हैं, पॉलिटेक्निक के, mechanical के, अच्छी अच्छी बुक से RS Khurmi और जैन को मिला करके। साथ में ये रेलवे का हो गया सेकंड शिफ्ट का, राजस्थान का ITI INSTRUCTOR का पेपर हो गया। और ये जो है आपको एनालिसिस करना है महाराष्ट्र ITI INSTRUCTOR का पेपर जो अभी जून 2023 में गया था। जबरदस्त पेपर है, आप देखोगे तो लेवल का पता चलेगा। और अब जो है पेपर अच्छे आएंगे, ठीक है, क्योंकि ऑनलाइन होंगे तो जाहिर सी बात है कंडक्टिंग एजेंसी कोई और होगी। पाँच चार दो हज़ार तेईस, पाँच अप्रैल 2023 को सेल दुर्गापुर का पेपर हुआ था, ये भी है। इस टाइप से आपको ये मिलेगा पीडीएफ, ऊपर क्वेश्चन रहेगा हिंदी और इंग्लिश में, उसके आंसर में क्या रहेगा, आ, येलो कलर का मार्क रहेगा। तो ये आप कर लेना, ठीक है। तो ये इतनी चीज़ें क्लियर हो गई। ये आपको क्या करना है, आ, बुक ऐप जो है डाउनलोड करना है, आप बुक ले लेना या आप कोर्स ले लेना, तो आपको नोट्स मिल जाएगी, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, ये सारी चीज़ें लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, ठीक है। उसके अलावा ये नोट्स है, अगर कोई बोले कि सर नोट्स कैसी रहेगी तो नोट्स ऐसी रहेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वेल्डिंग ऑफ कास्ट आयरन बताया गया है यहाँ पे। तो वेल्डिंग ऑफ कास्ट आयरन, तो कास्ट आयरन में जो है कितना परसेंट आयरन होता है, कितना कार्बन होता है और क्या होता है, है ना। उसके बाद में कास्ट आयरन में जो अलग अलग तत्व हम लोग मिलाते हैं उनसे क्या क्या चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्क्राइब करके हिंदी में बताया गया है। क्रोमियम मिलाओगे तो क्या होगा, निकल मिलाओगे तो क्या होगा, एल्यूमिनियम मिलाओगे तो क्या होगा। साथ में कास्ट आयरन के अलग अलग प्रकार, बिल्कुल डिटेल में बहुत बढ़िया सारी नोट्स ऐसी ही बनी हुई है, ठीक है। चाहे वो गैस वेल्डिंग की हो, चाहे वो आर्क वेल्डिंग की हो, ये सारी चीज़ें जो है आपकी यहाँ पे तैयार हैं। तो इस टाइप से नोट्स आपको मिल जाएगी, ये नोट्स आपको कोर्स में ही मिलेगी, अलग से नहीं मिलेगी। तो मैं आशा करता हूं कि आपके सारे डाउट जो है वो क्लियर हो गए होंगे। मैंने सारे टॉपिक जो है वो कवर कर दिए हैं आपके। फिर भी अगर कुछ रह जाता है तो आप एक बार कमेंट छोड़ देना, बाकी आपको ऐप डाउनलोड करोगे वहाँ पे हेल्प का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से आप हमसे कुछ पूछ सकते हैं, कोई डाउट है तो सारी चीज़ें वहाँ पे आपकी सॉल्व हो जाएंगी। धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों के साथ साझा करिए। जय हिंद।